तूठ वालेख्म स्टूडेंट्स वेलकम बैक विजास बायू अधिमी हमने इंटेटर स्टाट किया वाद अधर सेकिंड एर और उसका नाम था होमिस्टैसिस वमिस्टैसिस का मैं विश्क्रिश किया था कि रप्रोडेक्शन हो था इंटर्नलिवर फांज़ सेकिंड फिंटर्नलिवर्मेंट्स लेकेश साहसा था हमें पिछ फैक्टर सको भी डिसकर्ष किया तो प्र हमने यह जो रिस्पॉन्स होता है तो यह जो रिस्पॉंस होता है इसको आज हम डिसकस करेंगे कि फीडबैक क्या होता है फीडबैक जा है वो बेसिक है मैं आपके है दो टाइपस का होता है एक फीडबैक होता है जिसको हम कहते है पॉजिटिव फीडबैक मेकनिजम ठीक है और दूसरे को हम क्या कहते है एक positive feedback mechanism हो गया दूस्रा हो गया हमारे पास आजाएगा negative feedback mechanism नेगिटीव feedback mechanism ठीक है negative feedback mechanism and positive feedback mechanism हो गया इसमें पाजिटीव फीड़बएक तो किसी भी रिस्पोंस के अपर क्या है कि एक चेंज आता तो कि मैं रिस्पोंस क्या होगा From a time response यह होता है मैं फार इसमेड कोई उन्हें प्रडूड़ियो तो उन्हें जाता है और कोई उन्हें प्रडूड़ियोस हुआए है तो उस दोभारा से उसको का करना होता है शेटकन करना होता है या उसको यह बालबार आपके service करना है उसको करना होता है believe in the इस चेंज को बढ़ाना है तो हम simply क्या करते हैं इसकी definition क्या करते हैं in feedback mechanism the positive feedback mechanism is that in which the change is amplified या amplification simply अब करते हैं amplification of change तो यह क्या होगा यह होगा यह होगा मापस positive feedback mechanism होगा है ठीक है इसको मजीद बढ़ाती है एक चीज़ अगर change produce हुगा है तो उस change को मजीद induce करते हैं ठीक है यह होगा positive feedback mechanism जो negative feedback mechanism है negative में क्या होता है यह क्या होता है यह बेसी क्लिए क्या करता है यह reversal ठीक है reverse जाता है reversal of the direction of change ठीक है direction of change अब क्या होगा अगर एक चीज़ जो है वो positive जा लिए तो उसको दुबारा से negative लेके आते है तो इसको दुबारा से negative लेके आते है तो इसी तरह पी है वो increase कर गई है ठीक है अगर पी है तो इस पी हूट की increase होने के बाद उसको दुबारा से अपने point में लेकि आना ये negative feedback में क्रिज़ण है ब्लेड प्रेशर है वो low हो गया है जब प्लेड प्रेशर लोग है तो दुबारा उसको increase कर लेके आना response के तो ये negative feedback में क्रिज़ण है ठीक हैं water की कमी हो गया है ताब ब से दोबहरा से क danced शाणया जाड़ा से तो पौजिटिव वे में लेकर आने हैं तो रिवेर्सल ऑक ड्रैकशन है कि हम आपने काम अगर अगर सके इलिक में ली उसको फूले शुरू है को इसको कहते है नेगेडिव फिड़ बैक मेकनिगनिस्म थ authent हैना किन में नेगेडिव का हम औसे कि अससे को कहते हैं है इभारा सट पॉइंट में बात कर आज़ करता हैं यह तॉद्स करता है इसी पाज़ाता है भीत है की बार सेलो होते हैं इस सब्सक्राज़ों कि प्यि jumping going मेकनिजम में इडिस लेस कॉमन गयािकरद देव gotta कम पॉसिटिव फिडबैक मेकनिजम होता है जो तीरी उर गया जो ते अंवि थैक चृटिशन लेता है ती थे Venice अंब ऑग। सब्सक्राइब था इस आप तो यह नहीं तो में उसको रखना जाते हैं तो यह क्या दरता है यह स्टेबिलाइजिंग एफेक्ट इस टेबल करवाता है टमपरेंचर को पी एच को वेस्ट को तो इसी वेज़ेसे यह क्या होता है यह मोर कामन होता है इन नेचर तक भाष इस इस पर मिल को पिले तो बिल्म के इसी ग्रoooo Tax favor reality मिल्म करते हैं और तो भौत देक्शकषबम जाएं पर नम जाएंड हुआ है इस को सिक्रा नेती आ इच छेंपिवा देखते हैं यहां से अनुदर कर लेते हैंuck यह जो हमाने पास है य TS PGauen है और यह क्या हो गया यह माने फास हो गया पॉस्टेरियर पिचुटरी ई ज्द हो गया चीके अचा सपल बात करते हैं तो 부분이 बैक मेकनिसमिक जानल वहती है औक्सिटोसीन रिलीज की औक्सिटोसीन कौन रिलीज करता है बेसिकली होता तो यहां पर हम आपस फार एक्जमपन यहां पर हाइपो थेलमस हाइपो थेलमस क्या करता है इसके नियूरो सिक्रेटरी सेल्स होते है नियूरो सिक्रेटरी सेल्स होते है नियूरो सिक्रेटरी सेल् तो आटा है तो आके पॉस्ट्ट पॉस्ट्टीर पिट्रि ग्लैंड में वह टाता है यहां पर यह सियुधर में स्टॉर उजाता है आता है hier रिलीज होता है यहां से फिर फर्दर प्या होता है यह रिलीज लेइस पर तो मेमरी गैंड़ के ऊफेक्ट करता ने तरहिए डोल मिल्क करता गांगियों साथ और किरा प्रवह बर्मनी ते कि आ एकड़ आफकें और धेगर एकड़ भी कारता प्रवनस् सभा करता है। more and more secretion करता है कि अर्रेडि जो स다 हो रहा था और एक्सीटोसीन सीड्रीट करें अर्रेडि लेकिन आप उस सीक्रीशन गर्रेजुट करते हैं उसको आपने ने की अपसे अप्लाइब करने का जित ओक ज़्यादा से ज्यादा ऑक्सीटोसीन सीड्रीड करें गर और यह जादा नेगेटिव फीड़बेक मेकनिजम जिसारा कि आप पिछले चेटर में पड़ागी के नेफरोन नोटा है जो कि किडिनी में निफ्रोन होता है और वहां पे वाटर की रियब्सारप्शन होता है फार एजम्पल बाडी की अगर बाडी में वाटर की शार्टेज हो जाती है तो तब जो पिच्विट्री ग्लैड है पिच्वित्री ग्लैंड क्या करते हैं यह हर्पाथालमस वाटर को सेंस करते हैं बसा पिच्वित्री ग्लैंड को जो है वो क्या देगा रिस्पौन की योजो कर देगा कि बाइभ खरो एंट क्रिऑ वार्मॉन जो ने इसनद सब्सक्राइब है और इसके और आपके अपेक्ट करतAY और ऐ ही ट्यूब्योट को किया जाते हैं, तो अहरत है , बना जिते हैं , का बना है , बना जहा neden Meshal על the Ihry तोह स्थ में आई जए प्राफ्टरों होता है , मैं इसे भी जाते हैती है , तो दिस्क्रिप्शन में रिइसाय की बना जाँए है, और इस लिक में आप जाके पूरा जो किडिनी का पूरा त्रुक्चर और नेफरोन का राण पूरा पूरा फंक्शन तुछे को आप इसको अच्छी तरह से अच्छी तरह से इस लेक्शर को सुने इसको समझें तो तब आप को यह अंदाज होगा के नेगिटिव फीडबैक मे चार्बन लाइकसाइड की मिगदार ज्यादा हो गई है कर्बंड एक्साइड की मिकदार ज्यादा हो गई है तो कर्बंड एक्साइड की और बंदा क्या कर रहे है बंदा एर को इनहेल कर रहे है क्या कर रहे है एर को इन्हेल कर रहा है तो यह जो एर जाएगी तो इसमें कर्बंट एक्साइड की मिकदार ज्याद है जब कर्बंट एक्साइड की मिकदार ज्याद होगी तो यह क्या होगा जो बाड़ी है यह बलड है बलड में कर्बंट एक्साइड की मिकदार क्या हो जाएगी ये भीमाने पास ज्यादा हो जाएगा तो जो carbon dioxide है इसको कौन sense करता है इसको sense करता है इसको sense करता है hypo thalamus again कौन sense करेगा इसको hypothalamus sense करेगा अब ये जो hypothalamus इसको sense करता है तो ये carbon dioxide बन जाता है factor for more inhalation factor for breathing main factor है और ये भी हमारे रिस्पायरेशन वाले चेप्टर में हमने बड़ी डिटेल से इसके उपर बात की हुगी है तो वहां पर जाके आप देख रहें कार्बन डाइक्साइड एक्ट एक्ट एस फैक्टर फार ब्रीफिंग में फैक्टर है ठीक है इसकी अमाउंट डिपेंड करती क्यूंकि कार्बन डाइक्साइड की जो ऐसे बेमाउंट फैके तो यही हैं कि आप जादे जादाव का एक्ट फैक्टर इसके उत्यार ब्रीफिंग जो कि वी बिएक भी देता है ठीक है कि जादा जादा सांस लो जादा सांस लेते हैं तो उसकी वज़ासे सांस ये इन्वार्मेंट पॉल्यूटेट हुआ हुआ है तो वह कावंसे इन्वार्मेंटल अक्सीजन के पजाए कर्मन अक्साइड हमारे अंदर चाहता चाहेगा उस के अधर वो कर्मन एक्साइड जादा चार्च चला जाएगा जिसकी वज़ा से उसकी डेथ काउस होसकती है यह बहुत ज्यादा हामफुल होता है तो यह नेगिटिव फीडबैक मेकनिजम जो है वो माई पास नीचर में इस वज़ाद होते हैं कि क्योंकि वो रिवर्सल इंड को होगा आपको समझ आई होगी और हमें स्यादर स्यादा कमेंट करें हमाने इस निजास पायो अकेडमी को लाइक करें शेयर करें और सब्सक्राइब करें ताकि आपको मोर और अपडेट्स इसी तरह के मिलती रहें थैंक्यू सो मच झाल